Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों आज के खबर की जो आप देख सकते हैं। बताया जा रहा है कि शिक्षक भर्ती नियुक्ति में जारी होंगे सोलह सौ चौंतीस मेधा सूची और अलग अलग बिहार के अड़तीस जिलों की अलग अलग मेधा सूची यानी अलग अलग कट ऑफ होगा। उच्च माध्यमिक के तीस विषय के अलग अलग मेधा सूची जारी होगी, माध्यमिक के दस और प्राथमिक के तीन, टोटल तिरालीस यहाँ पर विषय हो रहे हैं और अड़तीस ज़िले हैं, यानी कि दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह सौ चौंतीस आएगा। इतने अलग अलग मेरिट बनेगी। तो क्या हर ज़िले का अलग मेरिट बनेगा, किसी का कम किसी का ज़्यादा? तो क्या है इस खबर की सच्चाई, बात करते हैं डिटेल में। उससे पहले एक और ख़बर आप देख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट में आज बीएड छात्रों की फिर से सुनवाई है। आज ये छात्र गए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में। बीएड की आखिरी उम्मीद की किरण है, देखते हैं आज क्या होता है। आज की सुनवाई में चीज़ें बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी और फिर सरकार भी आज की सुनवाई पर नज़र बनाए हुए है और इसके बाद सरकार भी अपना डिसीजन ले लेगी कि उनको प्राइमरी में क्या करना है। इसके बाद रिज़ल्ट भी जल्द देखने को मिलेगा। तो आज जो भी होगा सुप्रीम कोर्ट में अपडेट आपको दिया जाएगा, बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए बात करते हैं ये जो जिलेवार कट ऑफ की शुरू कहाँ से हुई। तो कल अतुल प्रसाद जी बीपीएससी के चेयरमैन साहब ने एक ट्वीट किया, तो उन्होंने कहा कि आप विश्वास करिए या ना करिए, शिक्षक भर्ती रिजल्ट की तैयारी चल रही है और इसके लिए काफ़ी प्रिपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि 43 इंटू थर्टी एट यानी कि सोलह सौ चौंतीस मेरिट लिस्ट बनाई जा रही है और इसकी वजह से समय लग रहा है। छात्र संयम बनाए रखें और हमें अपना काम करने दें। अब यहाँ पर पहले तो ये डाउट हुआ कि ये तिरालीस गुणे अड़तीस है क्या, ठीक है। फिर बाद में चीज़ें क्लियर हुई, मैंने आपको तुरंत कल बता दिया था कि अड़तीस यानी कि बिहार के अड़तीस ज़िले हैं और तिरालीस यानी कि तिरालीस अलग अलग विषयों की बात हो रही है, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक और प्राइमरी का। माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की विषयवार भर्ती थी, ठीक है। और प्राइमरी में आपको पता ही है कि बांग्ला, उर्दू और सामान्य मिलाकर तीन तरह की सीटें हैं, तो टोटल फोर्टी थ्री सीटें हो रही हैं। यहाँ से एक बात तो तय हो गया कि सभी विषयों की मेरिट बन रही है और एक साथ सबका रिजल्ट घोषित होगा जब ये तैयार हो जाता है और सरकार की तरफ से हरी झंडी मिल जाती है। तो ये बात तो यहाँ से क्लियर हो गई। लेकिन क्या सभी अड़तीस जिलों की अलग अलग मेरिट बनेगी, ये एक बड़ा सवाल है। इस पर हम लोग अब चीज़ों को क्लियर कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे लिखा गया है कि अड़तीस जिलों की अलग अलग मेधा सूची जारी करने का निर्णय लिया है बीपीएससी ने, और ये भी बताया है इन्होंने कि सब कुछ सही रहा तो सोलह या सत्रह अक्टूबर को रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो ये तो अच्छी खबर है कि सोलह सत्रह अक्टूबर को रिजल्ट आने की खबर आ रही है। लेकिन मेरिट लिस्ट का क्या, क्या हम ये माने कि अब अलग अलग ज़िलों की अलग अलग मेरिट बनेगी? तो ऐसा दोस्तों नहीं है, आप लोग बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। जो टोटल सीटें हैं आपको पता ही है प्राइमरी में लगभग अस्सी हज़ार सीटें हैं, ठीक है। टोटल सीटों के सापेक्ष ही मेरिट बनेगी, ठीक है। पहले एक कॉमन मेरिट बनेगा जहां पर एक जनरल का कट ऑफ होगा, एक ओबीसी का, एक एससी का, एक एसटी का, ठीक है। यहाँ पर मेल फीमेल दोनों का अलग अलग कट ऑफ होगा और बांग्ला, उर्दू और सामान्य के लिए अलग कट ऑफ होगा, ठीक है। तो पहले एक मेन कट ऑफ ही बनेगा और उस दायरे में जो छात्र आएंगे फिर उनको ज्वाइनिंग कराई जाएगी ज़िलों में। और फॉर्म भरते समय आपको पता है कि आपने तीन ज़िलों का प्रेफरेंस दिया था। अब यहीं से कन्फ्यूज़न शुरू होता है। तीन ज़िलों का आपने प्रेफरेंस दिया है, किसी एक को मान लीजिए आपने पहले पर रखा है, मान लीजिए आपने सिवान को पहले पर रखा है, ठीक है। फिर कोई दूसरा ज़िला मान लीजिए गोपालगंज है, इसको आपने दूसरे पर रखा है। फिर तीसरा ज़िला मान लीजिए पटना है, आपने इसको तीसरे पर रखा है, ठीक है। पहली बात तो कुछ छात्र इसको सेलेक्ट करने में ही गलती कर दी, उन्हें लगा कि ये एग्ज़ाम सेंटर है ना कि प्रेफरेंस है ज्वाइनिंग के लिए। लेकिन फॉर्म भरते समय साफ साफ वहाँ पर कह रहा था कि ये प्रेफरेंस है, आप प्रेफरेंस चुनिए, और तीन ऑप्शन दिए जा रहे थे। तो कुछ बच्चों ने इसे एग्ज़ाम सेंटर समझकर चुन लिया और आपने देखा भी होगा कि जो आपने प्रेफरेंस चुना है वहाँ पर सेंटर भी नहीं गया था। तो ये एग्ज़ाम सेंटर नहीं था बल्कि प्रेफरेंस ही था। हालांकि यदि आपने एग्ज़ाम सेंटर समझकर भी इसे चुना होगा तो भी तो आपने अपने घर के नज़दीक ही ये ऑप्शन चुने होंगे। तो ऐसे में काफ़ी छात्रों का कन्फ्यूज़न में भी जो ऑप्शन है वो सही उन्होंने चुन लिया है। गलती कहाँ पर हुई है कि मान लीजिए कुछ छात्र हैं बिहार के, ठीक है, वो इस समय कहीं बाहर तैयारी कर रहे थे। मान लीजिए कुछ बच्चे इलाहाबाद में तैयारी करते हैं, उस समय वो इलाहाबाद में थे, उन्होंने सोचा कि हम इलाहाबाद में हैं और एग्ज़ाम देने हमें जाना है, तो जो वहाँ से नज़दीक था उन्होंने वो ज़िला चुन लिया, पेपर देकर फिर वो इलाहाबाद भाग गए। ऐसे में यहाँ पर गड़बड़ी हो गई, क्योंकि यदि उनको पता होता कि ये एग्ज़ाम सेंटर नहीं बल्कि ज्वाइनिंग का प्रेफरेंस है तो वो अपने घर वाला ज़िला चुनते, ना कि वो ज़िला जहाँ पर उनको प्रेजेंट टाइम में सुविधा हो रही है। ऐसे में कुछ बच्चों से गलती हुई है, फिलहाल उस पर हम लोग बात नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो मान लेते हैं कि आपने तीन जिला चुना था, ठीक है, सिवान, फिर एक मैंने यहाँ पर गोपालगंज और तीसरा मैंने यहाँ पर लिख लिया पटना। अब देखिए क्या होगा, आपको पता ही है कि विज्ञापन निकलने से पहले अलग अलग ज़िलों से रिक्तियाँ मंगाई जाती हैं। तो जो रिक्तियाँ हैं वो किसी न किसी ज़िले की ही हैं। मान लीजिए कि सिवान में मान लेते हैं कि चलिए 500 सीट है, ठीक है, एक एग्जाम्पल के तौर पर। गोपालगंज में मान लेते हैं कि 800 सीट है, ठीक है, और पटना में मान लेते हैं 1000 सीट है। तो अलग अलग अड़तीस सौ जिलों से रिक्तियाँ मंगाई गई हों, फिर पूरा जोड़कर प्राइमरी में लगभग अस्सी हज़ार सीटें हुई हैं। तो इन अस्सी हज़ार सीटों को प्राप्त करने के बाद फिर कैटेगरी वाइज सीटों को बांट दिया जाता है, विज्ञापन निकाल कर परीक्षा कराई जाती है। अब जब इसका रिजल्ट आएगा तो टोटल सीटों के सापेक्ष आपका रिजल्ट आएगा और आरक्षण वार, जैसे मान लीजिए ओबीसी को उनकी सीटें मिल गई, एससी को, ईडब्ल्यूएस को सीटें मिल गई, तो उसके हिसाब से कॉमन मेरिट बन जाएगी। आप ये भूल जाइए कि आपने कोई ज़िला चुना है और ज़िले की अलग अलग मेरिट बनने वाली है, बिल्कुल आप इसको नेगलेक्ट करिए, आप इसको याद ही मत रखिए। आप बस इतना याद रखिए कि अस्सी हज़ार सीटें हैं, कैटेगरी वाइज सीटों को बांट दिया गया है और हर कैटेगरी का एक कट ऑफ तैयार हो गया। यदि आप उस कट ऑफ के दायरे में आ गए, ठीक है, मान लीजिए कि कट ऑफ चला गया जनरल का पचपन, ठीक है, और आपका पचपन ही नंबर है या छप्पन है या साठ है, ठीक है, तो आपका नौकरी हंड्रेड परसेंट तय है कि आपको जॉब मिलेगा ही मिलेगा। तो मेरिट आपका कॉमन ही बन रहा है। न्यूज़पेपर में जो खबर है वो गलत तरीके से छप गया, जो चेयरमैन साहब का ट्वीट था उसको सही तरीके से ये लोग समझ नहीं पाए, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर सही तरीका बता रहा हूँ कि आखिर उनके कहने का मतलब क्या है और एक्चुअली में होगा क्या, ठीक है। तो यदि आपने कट ऑफ को पार कर लिया तो आपकी नौकरी हंड्रेड परसेंट फिक्स है, आपको कोई ना कोई जिला मिलेगा। अब यहाँ पर ये ज़रूर हो सकता है कि जो आपने ज़िला चुना है वो आपको ना मिल पाए, लेकिन कट ऑफ को आपने पार किया है तो ज़िला आपको मिलना तय है, कोई ना कोई ज़िले में आपको नियुक्ति मिल जाएगी। तो पहला डाउट आपका ये क्लियर हो गया। अब दोस्तों देखिए, जिलेवार जो मेरिट की बात कही गई है और जो आपसे प्रेफरेंस लिया गया है उसका क्या मतलब है। अब मान लीजिए आपने पहला ज़िला चुना है सिवान, ठीक है, सिवान में पाँच सौ सीटें हैं, लेकिन सिवान को चुनने वाले छात्रों की संख्या है एक हज़ार, ठीक है। अब सीटें तो पाँच ही सौ यहाँ पर हैं, तो नौकरी तो पाँच ही सौ को मिलेगी, एक हज़ार को तो नौकरी मिल ही नहीं सकती क्योंकि उतनी सीटें हैं नहीं। ये बात क्लियर हो गई। तो अब इस एक हज़ार में जो एक हज़ार छात्र हैं जिन्होंने सिवान चुना हुआ है, इनमें से उन 500 लोगों को नौकरी मिलेगी जो इन 1000 में से बेहतर मेरिट वाले होंगे, ठीक है। तो एक यानी कि कट ऑफ उस ज़िले का भी बन जाएगा, क्योंकि 1000 में 500 लोगों को वहाँ पर ज्वाइनिंग मिलेगी। तो जो सबसे लास्ट वाला स्टूडेंट होगा जिसको सिवान जिला मिल जाएगा वो उस ज़िले का मेरिट हो जाएगा। मेरिट होता क्या है? मेरिट यही तो होता है। मान लीजिए पूरे बिहार का जो कॉमन मेरिट बन रहा है, जैसे मैंने कहा कि मान लीजिए जनरल का कट ऑफ बन जाता है पचपन, तो पचपन का मतलब क्या है कि वो आखिरी बच्चा जिसका ज्वाइनिंग बिहार शिक्षक भर्ती में हो गया, जो आखिरी बच्चा जो सबसे कम नंबर वाला बच्चा था जनरल में, उसका नंबर पचपन था, चौवन वाले का नहीं हुआ, पचपन वाले का हो गया, तो पचपन को कह दिया गया कि ये कट ऑफ है। तो इसी प्रकार से जिले में भी होगा, क्योंकि जितनी सीटें हैं उतने लोगों को नौकरी मिलेगी। उससे अधिक लोगों ने यदि उस जिले को चूज किया होगा तो फिर जो लास्ट बच्चा है जिसको वो जिला मिला वो इस जिले का कट ऑफ हो जाएगा। तो इसको भी तो बीपीएससी ही डिसाइड करेगा कि किसको कौन सा जिला मिलना है। इसी वजह से वो कह रहे हैं कि तिरालीस गुणे अड़तीस, ठीक है। तो पहला जिला चेक हुआ, यदि आपने जो जिला चुना था उसमें यदि आप आ गए तो आपको वो जिला अलॉट हो जाएगा। यदि पहला जिला नहीं मिला दूसरे जिले को चेक किया जाएगा। यहाँ पर मान लीजिए आठ सौ सीटें हैं, ठीक है। अब इसको चुनने वाले छात्रों की संख्या मान लीजिए सात ही सौ है, तो आपको ये वाला जिला मिल जाएगा। यहाँ पर भी यदि आठ सौ सीटें हैं, बारह सौ लोगों ने चुन लिया, तो यदि उस आप टॉप आठ सौ में आ जाएंगे, यहाँ पर भी आरक्षण की नियमावली को ध्यान में रखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी यदि आप आ गए तो ठीक है, अगर यहाँ पर भी आपका नहीं हो पाया चयन तो फिर तीसरा जिला चेक किया जाएगा, ठीक है। और तीसरा ज़िला जो है यदि आपका वहाँ पर सिलेक्शन हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो फिर क्या होगा, ये एक बड़ा सवाल है। इसको लेकर अभी तक क्लियरिटी बीपीएससी या बिहार सरकार ने नहीं दिया है कि यदि हमने तीनों ज़िलों को जो चुना है इसमें से हमारा कहीं पर भी मेरिट नहीं बन पा रहा है, कहीं पर भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो फिर कौन सा ज़िला अलॉट होगा। ऐसे में दोस्तों हो ये सकता है, क्योंकि सिलेक्शन तो होना ही होना है, क्योंकि जो नंबर आपने पाया है, मान लीजिए पचपन नंबर आपने पाया है, आप मेरिट लिस्ट में आ गए हैं, इसका मतलब ये साफ है कि बिहार का कोई ऐसा ज़िला है जहां पर कट ऑफ पचपन है, वहां पर आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, तभी तो वो कट ऑफ बना है। ठीक है, ये बात आप समझिएगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि जो कॉमन मेरिट है वो कट ऑफ बना है तो वो किसी न किसी ज़िले का एक कट ऑफ है, तभी जाकर वो कॉमन मेरिट में आया है। यदि पचपन नंबर आपने पाया है, पचपन नंबर कट ऑफ है, तो किसी ज़िले का वो कट ऑफ है। यदि किसी ज़िले का पचपन कट ऑफ नहीं होता तो ओवरऑल भी पचपन कट ऑफ नहीं होता। यदि किसी ज़िले का छप्पन कट ऑफ होता तो ये पचपन ना होकर छप्पन होता। ठीक है, तो यहाँ पर मान लेते हैं कि आपका तीनों ज़िले में से किसी में भी मेरिट बन गई तो आपको वहाँ पर ज्वाइनिंग मिलेगी, नहीं मिली तो होगा क्या, ये एक बड़ा सवाल है। यहाँ पर दोस्तों दो ऑप्शन है। पहला तो ये है कि पचपन नंबर आपका है, ठीक है, और आपने जो तीन ज़िले चुने थे उसमें आपको ज्वाइनिंग नहीं मिल पाया क्योंकि वहाँ पर कट ऑफ हाई चला गया, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चों ने उसको चुना हुआ था। तो ऐसे में होगा क्या कि ये देखा जाएगा कि पचपन जो कट ऑफ है वो किन किन ज़िलों में है। यदि कोई एक ही ज़िला है, मान लीजिए कोई एक ही ज़िला है जहाँ पर कट ऑफ जो है पचपन गया है, तो आपको ऑटोमेटिक वही वाला ज़िला दे दिया जाएगा, आपसे पूछा ही नहीं जाएगा, या फिर पूछा भी जाएगा तो आपको बस बताया जाएगा कि देखिए आपका जो कट ऑफ है इस पर सिर्फ एक ही ज़िला है जहां पर आपको ज्वाइनिंग मिल सकती है, आपको वो ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और मान लीजिए कि उस कट ऑफ पर दो ज़िले हैं या तीन ज़िले हैं या चार पाँच ज़िले हैं, तो हो सकता है कि आपको ऑप्शन दिया जाए कि आप इनमें से कोई एक बताइए आपको ज्वाइनिंग कहाँ चाहिए, क्योंकि जो आपका कट ऑफ है ये सिर्फ इन्हीं ज़िलों में फिट बैठता है, तो उनमें से आपसे पूछा जाएगा, आप जो कहेंगे वो तुरंत अलॉट होगा, या फिर उनमें से ऑटोमेटिक कोई एक ज़िला अलॉट कर दिया जाएगा। तो ये व्यवस्था है और इसी के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें होंगी। ठीक है, उत्तर प्रदेश में भी यही होता है, ऐसा नहीं है कि बिहार में ये पहली बार हो रहा है। वो तो अध्यक्ष साहब ने ऐसा ट्वीट कर दिया, ठीक है, तिरालीस गुणे अड़तीस लिख कर, इसकी वजह से चीज़ें थोड़ा सा उलझ गई। उत्तर प्रदेश में भी पचहत्तर ज़िले हैं, ठीक है, यहाँ पर भी हर ज़िले की अलग अलग मेरिट होती है, ऐसा नहीं है कि एक ही मेरिट बनता है, लेकिन पहले एक ही मेरिट होती है कॉमन, उसके बाद मेरिट के अंदर देखा जाता है कि किसको कौन सा जिला चाहिए। उनहत्तर हज़ार में आपने देखा होगा कि पहले एक मेरिट आई, अब यहाँ पर हुआ ये कि पहले मेरिट आई, रिजल्ट आया, उसके बाद बच्चों से प्रेफरेंस लिया गया, तो कन्फ्यूज़न नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि शुरुआत में तो उनको इस बात का टेंशन ही नहीं था कि ज़िले की भी मेरिट बनने वाली है, कहाँ पर क्या होगा। पहले एग्ज़ाम दिया, एक रिज़ल्ट आ गया, रिज़ल्ट में जो लोग आ गए यानी कि उनको ज्वाइनिंग मिलनी थी, अब उन्होंने प्रेफरेंस दिया। अब उत्तर प्रदेश में क्या हुआ था कि यहाँ पर सभी पचहत्तर के पचहत्तर जिलों को प्रेफरेंस के रूप में छात्रों से भरवा लिया गया था, क्योंकि इन्हीं में से कहीं एक जगह ज्वाइनिंग मिलनी ही मिलनी है। हालांकि बिहार में सिर्फ तीन ही जिले का ऑप्शन दिया गया था।
यहाँ पर सभी के सभी पचहत्तर जिलों को भरवा लिया गया था। अब आपने जो सबसे पहला जिला चुना है, यदि आपका मेरिट उसके अकॉर्डिंग आ गया तो वो मिलेगा, नहीं तो दूसरा, नहीं तो तीसरा, नहीं तो चौथा, नहीं तो पांचवा, कहीं ना कहीं तो होना ही होना है, ठीक है। तो जिनकी मेरिट अच्छी थी उनको होम टाउन मिल गया, जिनका मेरिट कम था यदि वहाँ पर ज़्यादा बच्चों ने प्रेफरेंस दिया था तो उनको थोड़ा सा दूर जिला मिल गया। तो बात को आप अब क्लियरली समझ गए होंगे, I think अब आपको कोई डाउट नहीं होगा और इस जिलेवार मेरिट से कोई भी फ़र्क कॉमन मेरिट पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये तो पहले से ही तय था कि कहीं ना कहीं आपको ज्वाइनिंग मिलनी ही मिलनी है। अब कुछ लोग यहाँ पर ये कमेंट कर रहे हैं कि दस आप कह रहे हैं कि अड़तीस गुणे तिरालीस, ठीक है, बिहार के अड़तीस जिलों के छात्रों की बात हो रही है, अदर स्टेट वाले कहाँ जाएंगे, उनकी तो बात की ही नहीं जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप ये समझिए कि जो अदर स्टेट के छात्र हैं उनका ज्वाइनिंग कहाँ होगा। यूपी के जो छात्र हैं जिन्होंने आवेदन किया है, क्या उनका ज्वाइनिंग यूपी में हो जाएगा उनके ज़िले में? ऐसा तो है नहीं, इन्हीं अड़तीस ज़िलों में से किसी न किसी ज़िले में उनका भी ज्वाइनिंग होगा, ठीक है। जो यूआर का कट ऑफ होगा वही इन अदर स्टेट के छात्रों का भी कट ऑफ होगा, तो उनके लिए अलग से बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये जो अड़तीस ज़िले हैं इसी में से कोई एक ज़िला इनको मिलने वाला है, तो ये भी आप बात समझ गए। बाकी कोई डाउट हो, कोई सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, और सुनवाई जो आज होने जा रही है उस पर भी आपको जानकारी दी जाएगी जैसे ही कोई अपडेट हमें मिलती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ताकि आपको सारी जानकारी इसी प्रकार की मिलती रहे। Thanks for watching.